कभी-कभी ऐसा होता है कि हम पहले से कोई प्लान नहीं करते हैं और हमें समझ नहीं आता है कि हम नाश्ते में क्या बनाएं। तो आज मैं आपके लिए बहुत ही मज़ेदार झटपट बनने वाली रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे खाकर आपको मज़ा आ जाएगा। तो चलिए बनाते हैं। इस नाश्ते को बनाने के लिए आपको लेना है गेहूं का आटा, यानी कि गुथा हुआ आटा लिया है मैंने। एक बड़ी सी लोई ली है, इसमें हम थोड़ा सा सूखा आटा लगा करके इसे रोटी की तरीके बेल लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सूखा आटा लगा दिया और इसे हल्के हाथों से बेल लेना है। जैसे रोटी बेलते हैं, रोटी से बस हल्का सा मोटा रखेंगे इसे, इतना बड़ा बेल के तैयार करना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर इसे रोटी की तरह बेल लिया है और अब हम इसमें थोड़ा सा घी लगाएंगे और पूरे पराठे में यानी कि रोटी में ऐसे फैला देंगे, यानी कि इसको अच्छे से चिकना कर देंगे। फिर इसके ऊपर हम थोड़ा सा सूखा आटा छिड़क देंगे और इसमें डालेंगे थोड़ा सा जीरा, बिल्कुल बीच सेंटर में आपको डालना है। थोड़ा सा रेड चिली पाउडर डाल देंगे और इसमें जाएगा थोड़ा सा नमक। नमक हमने आटे में भी लगाया था थोड़ा सा, तो नमक ध्यान से डालिएगा। थोड़ा सा हमने आधा चम्मच चाट मसाला पाउडर डाला और यहाँ पर ये एक लहसुन की कली को हमने एकदम बारीक बारीक चॉप करके डाला है और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे। साथ में ऐड करेंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और सारी चीज़ें बिल्कुल बीच सेंटर में ही डालना है। और यहाँ पर हमने लाल और हरी मिर्च, ताज़ी हरी मिर्च और लाल मिर्च को बारीक काट के डाला है। थोड़ा सा ऑरिगेनो डाल दिया, ऑरिगेनो का फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा लगता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब इस तरह से हमें इसमें कट लगा देना है, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे होंगे। तो यहाँ पर पहले आपको इस तरह से चार कट लगाने हैं और फिर इनके बीच में एक एक कट और लगाना है। ये देखिए, इससे क्या होगा कि बहुत सारी लेयर वाला हमारा ये नाश्ता बनके तैयार होगा। फ्रेंड्स, आप हमारा ये वीडियो कौन से सिटी से देख रहे हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमने इसमें कट लगा दिए हैं और इसके बाद एक एक पट्टी को उठाना है और इस तरह से एक एक के ऊपर रखते जाना है। ये देखिए, एक एक करके बस पट्टी को ऐसे उठाइए और ऊपर जाके ऐसे रख दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमने इसे रेडी किया है। अब हम हाथों से इसे दबा देंगे ताकि सारी चीज़ें अच्छे से सेट हो जाएंगी। अगेन हम इसमें फिर से थोड़ा सा सूखा आटा छिड़क देंगे और हल्का सा पहले हम इसे हाथ से ही दबा करके बड़ा करेंगे। इसके बाद बेलन की सहायता से हमें हल्के हाथों से इसे बेल लेना है। बहुत ज़्यादा मोटा नहीं बेलेंगे, ज़्यादा पतला नहीं रखेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, मैंने इसे बेल लिया है काफ़ी और थोड़ा सा मैं इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऊपर से डाल दूंगी, जिससे कि देखने में और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगेगा। ये देखिए फ्रेंड, धनिया भी अच्छे से चिपक चुकी है। अब बारी आती है उसे सेकने की। तो यहाँ पर गैस पर हमने तवा गरम होने के लिए रखा है, उसमें हम अपना ये पराठा डाल देंगे और जब एक साइड से सिक जाएगा हम इसे पलट देंगे और इसमें घी लगा देंगे। घी की जगह आप चाहें तो तेल या बटर कुछ भी लगा सकते हैं।
बट घी से बने हुए ये पराठे खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, एक तरफ हमने घी लगाने के बाद इसे पलट दिया और दूसरी साइड से भी हमारी सारी चीज़ें अच्छे से भुन रही हैं, यानी कि अच्छे से सेक रहा है हमारा पराठा। तो इस साइड में भी हमें अच्छे से घी लगा देना है और इसे अब हम अलट पलट के अच्छे से दबा दबा करके अच्छा सा गोल्डन क्रिस्प होने तक सेक लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, एक साइड से हमारा पराठा जो है वो बहुत अच्छे से सिक चुका है और ये 10 लेयर वाला पराठा खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा बहुत ही मज़ेदार ये 10 लेयर वाला पराठा जो है वो बनकर के बिल्कुल तैयार है और इसे हमने निकाल लिया सर्विंग प्लेट में। आप इसे दही के साथ खाइए या अपनी पसंद की chutney के साथ खाइए, सॉस के साथ खाइए या चाय के साथ भी खाएंगे ना तो आपको बहुत टेस्टी लगेगा। जब आपको समझ ना आए सुबह में, पहले आपने कोई तैयारी ना की हो कि क्या बनाएं, तब आप इस पराठे को झटपट बना के तैयार कर लीजिएगा। जो भी खाएगा खाते ही आपकी तारीफ़ किए बिना नहीं रहेगा। ये देखिए कितना मज़ेदार पराठा बनके तैयार हुआ है। भाई मैं तो इसे सर्व कर रही हूँ टोमेटो केचप के साथ। आप अपनी पसंद की chutney के साथ खाइए। रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताइए।